हम लोग बात करेंगे JM financial स्टॉक के बारे में और देखेंगे JM financial में हम लोग को फ्यूचर में क्या टारगेट मिल सकता है, स्टॉक का सपोर्ट कहाँ पे और रेजिस्टेंस कहाँ पे। स्टॉक में देखेंगे तो प्रीवियस वीक फ्राइडे के दिन स्टॉक में ऊपर की तरफ मोमेंटम हुआ है, जो कि सेवन परसेंट का ऊपर की तरफ मोमेंटम दिया है। स्टॉक में क्लोजिंग आया है फ्राइडे के दिन, जो कि है एटी एट रुपीज़ सेवेंटी पैसा का। तो स्टॉक का ऊपर का टारगेट देखेंगे और नीचे का सपोर्ट देखेंगे। तो स्टॉक का पहले सपोर्ट का बात करता है, फिर हम लोग टारगेट का बात करेंगे। स्टॉक में नीचे का सपोर्ट लेवल है जो कि एटी टू रुपीज़ का है। अगर थोड़ा राउंड लेवल पकड़ के चले तो जो कि एटी रुपीज़ का एक लेवल निकल के आता है। अगर स्टॉक एटी रुपीज़ के नीचे निकलता है तो स्टॉक में फिर से डाउन ट्रेंड चालू हो जाएगा, लेकिन जब तक स्टॉक एटी रुपीज़ के ऊपर ट्रेड कर रहा है स्टॉक में ऊपर की तरफ मोमेंटम बनते रहेगा। तो स्टॉक का ऊपर का तरफ एक रेजिस्टेंस लेवल है जो कि है नाइन्टी टू नाइन्टी थ्री रुपीज़ का। अगर स्टॉक में एक बार नाइन्टी थ्री रुपीज़ के ऊपर स्टॉक निकलता है तो हम लोग का पहला टारगेट होने वाला है जो कि शॉर्ट टारगेट है, जो कि हंड्रेड रुपीज़ का है, जो कि टेन परसेंट का एक टारगेट है। अगर एक बार हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर फाइनली एक अच्छा खासा क्लोजिंग दे देता है तो हम लोग का दूसरा टारगेट होने वाला है जो कि टारगेट थोड़ा बड़ा है, जो कि एक सौ बीस रुपये का लेवल है, जो कि ईजिली देखने मिल सकता है, क्योंकि स्टॉक में देखेंगे तो एक अच्छा खासा कर्व बन रहा है जो कि राउंडिंग बॉटम भी हम लोग बोल सकते हैं। नीचे एक अच्छा खासा नीचे की तरफ करेक्शन हुआ और नीचे थोड़ा मोड़ा लगभग एक साल टाइम स्पेंड किया, फिर उसके बाद एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ एक हायर हाई बनना चालू हुआ है। तो अगर एक बार फाइनली हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर एक बार क्लोजिंग आता है तो हम लोग को बहुत फास्ट मूवमेंट देखने मिल सकता है वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ तक का। Thank you friends. अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें।